आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ई कक्षाओं में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। विषय सामाजिक विज्ञान, कक्षा आठ, पुस्तक संसाधन एवं विकास का आज अपन तीसरा अध्याय प्रारंभ करने जा रहे हैं, खनिज एवं शक्ति संसाधन। खनिज क्या है ये आपने पहले वाली कक्षाओं में पढ़ा होगा। प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला पदार्थ जिसका निश्चित रासायनिक संगठन हो वह खनिज है। खनिज सभी स्थान पर समान रूप से नहीं पाए जाते हैं, वो ज़मीन के अंदर जो चट्टानों हैं उस चट्टानों के ऊपर निर्भर होता है। जो उष्मा और विद्युत की संचालित करती है उसे जिन्हें यदि हम चमक की विशेषता होती है तो लोह अयस्क और बॉक्साइट, मैंगनीज अयस्क इनके कुछ उदाहरण हैं। धात्विक खनिज अथवा अलोह हो सकते हैं। लोह खनिज जैसे लोह अयस्क, मैंगनीज और क्रोमाइट में लोहा होता है। खनिज में लोहा नहीं होता है किंतु कुछ अन्य धातु यथा सोना, चांदी, तांबा ये सीसा हो सकती है। ये तो अब अधात्विक खनिजों में देखिए, खनिजों में धातुएँ नहीं होती हैं, चूना, पत्थर, अभ्रक और जिप्सम इन खनिजों के उदाहरण हैं। खनिज ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम से भी अधात्विक खनिज है। खनिजों को खनन और प्रवेदन या आखनन द्वारा निष्कासित किया जा सकता है। प्राकृतिक गैस धरातल के बहुत नीचे पाए जाते हैं। इन्हें बाहर निकालने के लिए गहन कुओं की खुदाई की जाती है, इसे प्रवेदन कहते हैं। सतह के निकट स्थित खनिजों को जिस प्रक्रिया द्वारा आसानी से खोद कर निकाला जाता है उसे आखनन कहते हैं। अब खनिजों का वितरण, खनिज विभिन्न प्रकार के शैलों में पाए जाते हैं। कुछ आग्नेय शैलों में पाए जाते हैं, कायांतरित शैलों में, जबकि अन्य अवसादी शैलों में पाए जाते हैं। अधात्विक खनिज आग्नेय और कायांतरित शैलों समूह में जिसमें विशाल पठारों का निर्माण होता है पाए जाते हैं। और उत्तरी स्वीडन में लोह अयस्क, ओंटारियो तांबा, निकेल के निक्षेप, दक्षिण अफ्रीका में लोह, निकेल, क्रोमाइट और प्लेटिनियम आग्नेय और कायांतरित शैलों में पाए जाते वाले खनिज के उदाहरण हैं। मैदान और नवीन वलित पर्वतों अवसादी शैल समूह में अधात्विक खनिज जैसे चूना पत्थर पाए जाते हैं। फ्रांस कोसिम प्रदेश में चूना पत्थर निक्षेप, जॉर्जिया और यूक्रेन मैग्नीशियम निक्षेप और अल्जीरिया के फॉस्फेट संरक्षण के कुछ उदाहरण हैं।
अब देखिए, एशिया महाद्वीप में चीन और भारत के पास विशाल लौह अयस्क के निक्षेप हैं। ये महाद्वीप विश्व का आधे से अधिक टिन उत्पादन करता है। चीन, मलेशिया और इंडोनेशिया विश्व के अग्रणी टिन उत्पादकों में से हैं। चीन सीसा, एंटीमनी और टंगस्टन के उत्पादन में भी अग्रणी है। एशिया में मैग्नीशियम, बॉक्साइट, निकेल, जस्ता और तांबा के भी निक्षेप हैं। यूरोप विश्व में लौह और अयस्क का अग्रणी उत्पादक है। रूस, यूक्रेन, स्वीडन और फ्रांस लौह अयस्क के विशाल निक्षेप वाले देश हैं। तांबा, सीसा, जस्ता, मैंगनीज और निकल खनिजों के निक्षेप पूर्व यूरोप और यूरोपीय रूस में पाए जाते हैं। उत्तरी अमेरिका में खनिज निक्षेप तीन क्षेत्रों में अवस्थित है। ग्रेट लेक के उत्तर में कनाडियन शील्ड प्रदेश, ऑस्ट्रेलियन प्रदेश और पश्चिम की पर्वत श्रृंखलाएँ। लौह अयस्क, निकल, सोना, यूरेनियम और तांबा खनन कैंडिनियम उसके अयस्क बॉक्साइट से प्राप्त किया जाता है। उपयोग ऑटोमोबाइल और हवाई जहाज, बोतलों उद्योग और भवन निर्माण, रसोई बर्तन में तक होता है। अब खनिजों का संरक्षण। खनिज अनवीनीकरणीय संसाधन है। खनिज के निर्माण और संचयन में हजारों वर्ष लगते हैं। मानवीय उपयोग की दर तुलना में निर्माण की दर बहुत धीमी है। खनिज प्रक्रिया में बर्बादी को घटाना आवश्यक है। धातुओं का पुनर्चक्रण एवं अन्य तरीका जिससे खनिज संसाधनों को संरक्षित किया जा सकता है। अब देखिए, शक्ति अथवा ऊर्जा हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमें उद्योग और कृषि, परिवहन, संचार और प्रतिरक्षा के लिए भी शक्ति की आवश्यकता होती है। ऊर्जा संसाधनों को विस्तृत रूप से परंपरागत और गैर परंपरागत संसाधनों में वर्गीकृत किया जा सकता है। अब परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में आप पढ़ चुके हैं। ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों में जो लंबे समय से समानांतर उपयोग में लाए जा रहे हैं, ईंधन और जीवाश्म ईंधन और परंपरागत ऊर्जा के दो मुख्य स्रोत हैं। ईंधन में इसका उपयोग पकाने और ऊष्मा प्राप्त करने के लिए व्यापक रूप से होता है। हमारे देश में ग्रामीण द्वारा उपयोग में ली गई पचास प्रतिशत से अधिक ऊर्जा ईंधन से प्राप्त होती है। शील्ड प्रदेश में भी और कोयला और ऑस्ट्रेलियन प्रदेश में भी ऐसे पश्चिमी फ़ील्ड में भी तांबा और सीसा, जस्ता और सोना चांदी के विशाल निक्षेप हैं। दक्षिण अमेरिका, ब्राजील विश्व में उच्च कोटि के लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक है। चिली और पेरू तांबे के अग्रणी उत्पादक है। ब्राजील और मलेशिया विश्व में दिन के सबसे बड़े उत्पादकों में से एक है। दक्षिण अमेरिका के पास सोना, चांदी, जस्ता, क्रोमियम, मैंगनीज और बॉक्साइट, अभ्रक और प्लेटिनियम, एस्बेस्टस और हीरा के विशाल निक्षेप भी हैं। खनिज तेल में वेनेजुएला, अर्जेंटीना, चिली, पेरू और कोलंबिया भी पाया जाता है। अफ्रीका अफ्रीका खनिज संसाधनों में धनी है। ये हीरा, सोना और प्लेटिनियम का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है। दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जायरे विश्व के सोने का एक बड़ा भाग उत्पादित करते हैं। तांबा, लौह अयस्क, क्रोमियम, यूरेनियम, कोबाल्ट और बॉक्साइट दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले अन्य खनिज है। तेल नाइजीरिया और लीबिया और अंगोला में पाया जाता है।
ऑस्ट्रेलिया विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। ये सोना, हीरा, लोहा, टिन और निकोलस का भी अग्रणी उत्पादक है। ये तांबा, सीसा, कुलगोडी क्षेत्रों में सोने के सबसे बड़े निक्षेप हैं। अंटार्कटिका विश्व निक्षेपों के पूर्वानुमान और कुछ संभवतः विशाल के लिए अंटार्कटिका का भूविज्ञान पर्याप्त रूप से सुप्रसिद्ध है। ट्रांस आर्कटिक पर्वत में कोयले और पूर्वी अंटार्कटिका में प्रिंस बॉल्स पर्वत के निकट लोहे के महत्वपूर्ण मात्रा में निक्षेपों का पूर्वानुमान किया गया है। लोहा और अयस्क सोना, चांदी और तेल के भी वाणिज्यिक मात्रा में उपलब्ध है। खनिजों के उपयोग। अब देखिए खनिजों का उपयोग कई उपयोगों में होता है। रत्नों के लिए प्रयासित किए जाने वाले खनिज प्राय कठोर होते हैं। इन्हें आभूषण बनाने के लिए विभिन्न सॉल्यूशंस में कहा जाता है। तांबा एक अन्य धातु है जिसका उपयोग सिक्के से लेकर पाइप तक प्रत्येक वस्तु में किया जाता है। कंप्यूटर उद्योग में प्रयुक्त होना वाला सिलिकॉन क्वार्ट्ज में प्राप्त किया जा सकता है। एल्यूमिनियम जैसे प्राप्त किया जा सकता है। कोयला ये एक बहुतायत में पाया जाने वाला जीवाश्म ईंधन है। इसका उपयोग घरेलू ईंधन उद्योगों में लोहा और इस्पात, वाष्प इंजन और विद्युत उत्पन्न करने में किया जाता है। कोयले से प्राप्त विद्युत को तापीय ऊर्जा कहा जाता है। कोयला जिसका हम आज उपयोग कर रहे हैं वह लाखों वर्ष पूर्व विशाल खनन और दलदल के पृथ्वी की परतों में दबी बना कोयला, इसलिए अंतरिक्ष धूप के भी जाता है। विश्व में अग्रणी कोयला उत्पादक देश में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, रूस, दक्षिणी अफ्रीका और फ्रांस है। भारत में कोयला उत्पादक क्षेत्रों में रानीगंज पश्चिम बंगाल में तथा झरिया धनबाद, बोकारो झारखंड में है। पेट्रोलियम में देखिए पेट्रोलियम जिससे आपको कार चलती है और तेल की आपकी साइकिल की बनाने हो सकता है। दोनों की शुरुआत गाढ़े काले द्रव्य से होती है जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। ये शैलों को परतों के मध्य पाया जाता है और इसे का वेदन तटीय और तटीय क्षेत्रों में स्थित है। तेल क्षेत्रों में किया जाता है। तदुपरांत इसे परिष्करण भेजा जाता है और जहाँ परिष्कृत पेट्रोलियम के प्रक्रम में विभिन्न तरह के उत्पादन जैसे डीजल, पेट्रोल, मिट्टी का तेल, मोम, प्लास्टिक और स्मैक तैयार किए जाते हैं। पेट्रोलियम और इससे बने उत्पादों की काला सोना कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत ही अधिक मूल्यवान है। पेट्रोलियम के मुख्य उत्पादक देश ईरान, इराक, सऊदी अरब और कतर हैं। अन्य प्रमुख उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, वेनेजुएला और अल्जीरिया। भारत में मुख्य उत्पादक क्षेत्र असम में डिब्बोई और मुंबई और बॉम्बे तथा कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा क्षेत्र में पाए जाते हैं। प्राकृतिक गैस, अब देखिए प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम निक्षेप के साथ पाई जाती है तथा निर्मुक्त होते हैं, तब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। उसे का उपयोग घरेलू और वाणिज्यिक क्षेत्र के रूप में भी किया जाता है। रूस, नॉर्वे, यूके और नीदरलैंड प्राकृतिक गैस के प्रमुख उत्पादक हैं। भारत में जैसलमेर तथा गोदावरी डेल्टा, त्रिपुरा और मुंबई के कुछ अपतटीय क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस संसाधन विश्व के बहुत कम देशों में पाए पास प्राकृतिक गैस के अपने पर्याप्त भंडार हैं। हमारे द्वारा जीवाश्म ईंधन के उपयोग में तीव्र वृद्धि के चिंताजनक दर से उन्हें समाप्ति तक पहुँचा दिया है। ईंधनों के जलने से निकलने वाले विषैले प्रदूषक भी चिंता का विषय है। जीवाश्म ईंधन का नियंत्रित चलना अनियंत्रित टोटी के टपकने के समान है, जो तथा सूखी सूख जाती है। इससे हमारा ध्यान ऊर्जा के विभिन्न गैर परंपरागत स्रोतों को दोहन की ओर बढ़ाया, जो वास्तव में स्वच्छंद विकल्प है। जल विद्युत में देखिए बांधों और वर्षा के जल अथवा नदियों जल ऊंचाई से गिराने के लिए संग्रहित किया जाता है और बाँध के अंदर से पाइप के द्वारा बहता जल बाँध के नीचे स्थित टरबाइन के ऊपर गिरता है और घूमते हुए ब्लेड जनरेटर को विद्युत के लिए घूमते हैं। यह जल विद्युत कहलाती है। विद्युत उत्पन्न करने के बाद जो जल बहता है उसका उपयोग कृषि में किया जाता है। विश्व की ऊंचाई एवं एक चौथाई हिस्सा जल विद्युत से उत्पादन होता है। विश्व में जल विद्युत के अग्रणी उत्पादक देश पराग्वे, नॉर्वे, ब्राजील, चीन। भारत में कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत केंद्र भाखड़ा नांगल, गांधी सागर, नागार्जुन सागर और दामोदर नदी घाटी परियोजनाओं के माध्यम से जल विद्युत का उत्पादन किया जाता है। कक्षा कार्य चार प्रश्न है। संरक्षण किसे कहते हैं? धात्विक और अधात्विक खनिजों का वर्गीकरण करो। ऊर्जा के परंपरागत स्रोत कौन कौन से हैं? भारत में पेट्रोलियम के भंडार कहाँ पाए गए हैं? गृह कार्य में खनिज किसे कहते हैं? संसाधन किसे कहते हैं? और चौथा तीसरा प्रश्न है प्रवेदन और आखनन को परिभाषित करना है। चौथा प्रश्न है संसाधन कितने प्रकार के होते हैं?